वो जो लाडला घोड़ा का जिक्र बार बार आप सुनते हैं, दिखा दो कि विशाल आगे दिखा दीजिए, ये वही लाडला घोड़ा है। और कहा गया अभी हमको कि बिहार और यूपी में इस लाडले घोड़े को कोई हरा ही नहीं सकता है।
बादाम खाता है, दूध पीता है, घी खाता है, माखन खाता है।
हाँ, सबसे बेसी केकरा चिंता है?
विधायक जी को चिंता है।
विधायक
विधायक जी को पूरा चिंता है। विधायक जी अपने खिलाते हैं?
अपने विधायक जी खिलाते हैं, खिलाने के लिए नौकर चाकर रखे हैं कि विधायक जी खिलाते
नहीं नहीं, रहते होंगे तो आ, रहते होंगे तो आते होंगे ना देखने उखने जी।
हाँ यहाँ देख।
हाँ इसे दुलार से खिलाते पिलाते हैं।
हाँ? घोड़ा वोड़ा का शौक बहुत पहले ही से उनको सुने हम। हाँ
हाँ घोड़ा वोड़ा का शौकीन है जानवर का शौकीन है।
हाँ हाँ। कोई भी रेस नहीं हारता ये है। और लाडला घोड़ा को अनंत सिंह अपने आते थे तो खिलाते थे और अनंत सिंह को घोड़े हाथी का शौक है। ये जो है इसको कहा जा रहा है कि बुतरू है, बुतरू मतलब कि छोटा है फिलहाल। कितना लमसम दूध देता होगा ये सब मिला के?
दूध एक कुंटल होता है।
एक कुंटल रोज?
हाँ रोज। जिसमें मट्ठा चाय दही और जितना लोग है स्टाफ सब खाता पीता है।
अच्छा, आप बोले कि कम से कम रोज सौ सौ दो सौ आदमी का खाना बनता है।
हाँ विधायक जी रहते अभी तो पचास साठ आदमी का खाना प्रत्येक दिन सौ दो सौ डेली का।
अभी भी? हाँ हाँ। अब विधायक जी रहते तब सौ दो सौ आदमी रोज आता था, खाना खा जाता था।
हाँ हाँ कहीं के भी लोग आ जाए यहाँ चाय पानी खाना सबको होता था।
ये लाडला भी सुने कहाँ जीतने कहाँ जीता था?
ये ढेर जगह जीत के आया है।
अभी हाल में जहानाबाद में जीता था।
जहानाबाद, ब्रह्मपुर सब जगह जीतिए रहा है।
कितना दूर का रेस होता था होता है घोड़ा लोग का?
चार चक्कर का होता है, सेमीफाइनल फाइनल तीन चक्कर हैं?
माने पूरा कितना किलोमीटर होता है? पूरा कितना किलोमीटर का होता है पूछना है।
मतलब मान लीजिए
पूरा किलोमीटर हो गया, पाँच किलोमीटर का मान के चलिए।
हाँ हाँ
अपने वो हथियार रखते हैं अपने वो निकलवाते हैं।
हाँ हाँ
एक आगो वीडियो दिखा दे हथियार उठेते और रखते साथ में। एक आगो वीडियो है उनके पास।
हाँ हाँ। एक मतलब झूठे वो लोग अपने हाथ हथियार रखवा।
बिल्कुल झूठ है बिल्कुल झूठ है जानबूझ के।
माँ भवानी डेकोर अच्छा टाइल्स बेचती है। अगर आपको घर बनवाना है तो माँ भवानी टाइल्स ले जाइए और अपने सपनों का घर बनवाइए।
चलिए, सामने दिखा हुआ है अनंत कुमार सिंह, सदस्य बिहार विधानसभा, एक माल रोड पटना। और जब अनंत सिंह के घर में हम घुस रहे हैं तो हमको यही लग रहा है कि यही अनंत सिंह का वो घर है जहां पर कभी हरियाली रहती थी, जहां पर अनंत बाबू बैठते थे, रोज सौ दो सौ लोगों का खाना बनता था और उसके बाद अनंत सिंह बैठकर यहीं कई फैसले किया करते थे। बाढ़ के लोग, मोकामा के लोग आते थे और अनंत सिंह से बात करते थे। और उसके बाद हमको ये नज़ारा अभी देखकर लग रहा है कि देखिए, एक आदमी भर के ना रहने से ये पूरा जो घर है वो कैसा शांत लगा। फॉर्च्यूनर लगा हुआ है, लैंड रोवर लगा हुआ है, उधर उधर गाड़ी लगा हुआ है, पांच सात गाड़ियां लगी हुई हैं। अनंत सिंह की पत्नी अभी कहीं गई हुई हैं, हमने पता किया क्योंकि उनसे ही बात करने आए थे। लेकिन देखिए, अनंत सिंह की मौजूदगी यहाँ आज उनके आवास पर नहीं है, उनको कोर्ट ने सजा सजा सुना दिया है। तो अनंत सिंह का जो आवास एकदम सुनसान पड़ा हुआ है। उसके बाद हम जब घूमना शुरू किए तो हमको अंदर दिखा गाय दिखा, बैल दिखा, घोड़ा दिखा। और अनंत सिंह के घोड़ों की कहानी आपने बहुत सुनी होगी, इसीलिए हमने सोचा कि चलिए आपको अनंत सिंह के उस लाडले घोड़े से मिलवाते हैं जिसको अनंत सिंह एकदम बहुत ज्यादा मानते हैं। हर रेस में वो घोड़ा जीतता है और कई सारी कहानियां अनंत सिंह के घोड़े की प्रचलित है। अनंत सिंह को जब कोर्ट ने सजा सुनाई तो कल अनंत सिंह बाहर निकलते हैं और कई सारे आरोप अनंत सिंह ने जज साहब पर लगाए, कहे कि ये सरकार का आदमी है, इसका उन्नीस महीना से बदली नहीं हुआ है। और तमाम तरह के आरोपों के बाद अनंत सिंह को दस साल की सजा, दो दो केस में दस दस साल की सजा सुना दी गई। अनंत सिंह फिलहाल जेल में है। उन्होंने एक और बात कही थी कि हम हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे, लेकिन इससे ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है ये देखिए तबेला।
इस इस तबेले में घोड़े हैं, दो घोड़े हैं और दो घोड़ों की कहानियां हमको सुनाई जा रहा था। और फिर हमको लगा कि मतलब आहा क्या बात है, वो जो लाडला घोड़ा का जिक्र बार बार आप सुनते हैं, दिखा दो कि विशाल आगे दिखा दीजिए, ये वही लाडला घोड़ा है। और कहा गया अभी हमको कि बिहार और यूपी में इस लाडले घोड़े को कोई हरा ही नहीं सकता है। फिर हमको बहुत सारा मन हुआ कि बहुत कुछ पूछे। उसके बाद एक और घोड़ा, इसका नाम क्या है जी?
नाम उसका
इसका अभी नाम नहीं है, बुतरू है, बच्चा है।
अभी बुतरू है ये।
हाँ,
अच्छा अच्छा, ये लाडला अभी सुने कहाँ जीतने, कहाँ जीता था?
ये ढेर जगह जीत के आया है, जहानाबाद, ब्रह्मपुर सब जगह जीतिए रहा है।
अभी हाल में जहानाबाद में जीता था। कितना दूर का रेस होता था, होता है घोड़ा लोग का?
चार चक्कर का होता है, सेमीफाइनल फाइनल तीन चक्कर हैं,
माने पूरा कितना किलोमीटर होता है? पूरा कितना किलोमीटर का होता है पूछना है?
मतलब मान लीजिए पंद्रह
पूरा किलोमीटर हो गया, पाँच किलोमीटर का मान के चलिए।
पांच किलोमीटर का, ये इसमें हर बार जीतता है।
हाँ, पाँच छः
खाना वाना क्या खाता है?
सब खाता है, बादाम खाता है, दूध पीता है, घी खाता है, माखन खाता है।
चना सब कुछ चना बादाम
हाँ, सबसे बेसी केकरा चिंता है?
विधायक जी को चिंता है,
विधायक।
विधायक जी को पूरा चिंता है। विधायक जी अपने खिलाते हैं?
अपने विधायक जी खिलाते हैं, खिलाने के लिए नौकर चाकर रखे हैं कि विधायक जी खिलाते हैं।
नहीं नहीं, रहते होंगे तो आ, रहते होंगे तो आते होंगे ना देखने उखने जी।
हाँ यहाँ देख
हाँ, इसे दुलार से खिलाते पिलाते हैं।
हाँ, अब यार ये है अनंत। कब कब से अनंत जी के आप जी? आप बचपन से हैं।
बचपने से है सर। हाँ सोनू नाम।
नाम क्या है आपका? सोनू नाम है आपका।
जी जी।
बड़ा शांति लग रहा होगा अभी तो घर पे।
हाँ तो शांति रहेगा, हम लोग के मुसीबत है गिरल तो शांति तो रहबे न करेगा।
हाँ?
मुसीबत आल है विधायक जी जेल।
कल कल अनंत जी जब आए थे कोर्ट से बाहर निकले तो बोले कि एकदम साजिश रचा गया है, नीतीश कुमार लोग जान के उनको फंसाया है, जज साहब जो हैं।
जी। तो जाने बूझ कर सरकारें हैं जो कुछ कर सकते हैं वो लोग तो तब और क्या, वो सब सरकारें हैं, समुद्रे हैं, तो किसी को जेल फंसा कर जेल में बैठा देंगे।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
अपने वो हथियार रखते हैं, अपने वो निकलवाते हैं।
हाँ हाँ।
एक आध वीडियो दिखा दे, हथियार उठेते और रखते साथ में, एक आध वीडियो है उनके पास।
हाँ एक मतलब झूठे वो लोग अपने हाथ हथियार रखवाए।
बिल्कुल झूठ है, बिल्कुल झूठ है, जानबूझ के।
हाँ हाँ।
हाँ कि कैसो मतलब इसको जेल में रखे हैं, मोकमा सीट में हम लोग का कब कैसे में आ जाए तो थोड़े कैसा होगा।
हाँ।
इसका बोलना है, सब लोग जान रहे हैं, आप नहीं जान रहे हैं, सब जान रहे हैं।
हाँ।
सब जान रहे हैं दुनिया।
अच्छा, मैडम चुनाव लड़ेंगी मोकामा से?
हाँ मैडम बिल्कुल चुनाव हो गया, बिल्कुल चुनाव हो गया।
हाँ, आरजेडी से लड़ेंगी?
हाँ आरजेडी से।
अच्छा अच्छा, चलिए ये देख लीजिए, इनको लाडला नाम है इनका। कब खरीदाया था जी?
जी हाँ, ये लाडला लगता है तो पाँच छः साल हो गया।
हो गया पाँच
पाँच छह साल हो गया। कहाँ से खरीदाया था?
जी जी। ये आया था लगता है राजस्थान।
राजस्थान से खरीद लाए थे। विधायक जी अपने गए थे कि आप लोग गए थे?
नहीं, उनका आदमी जाता है।
आदमी लोग खरीद लाया था। अब घोड़ा वोड़ा का शौक बहुत पहले ही से उनको सुने हम। हाँ
हाँ घोड़ा वोड़ा का शौकीन है, जानवर का शौकीन है।
हाँ हाँ।
जी
चलिए, तो ये अनंत जी का वो तबेला है जिसका जिक्र कई बार आप कहानी में सुनते हैं। इधर गाय लोग है क्या?
जी हाँ, बग्गी उग्गी है, गाय है, देख लीजिए।
कितना गाय है? कितना गाय है?
गाय भी तो बहुत कम है, बीस पच्चीस गो गाय है।
बीस पच्चीस वो गाय हुआ करता था, अभी कितना है?
पहले तो रहता था पचास साठ गो गाय, अभी भी।
अरे पहले पचास साठ होता, अभी बीस पच्चीस गो है।
जी हाँ।
तो ये इतना दूध क्या होता है जी?
दूध सब जनता, चाय मट्ठा पानी जो जनता।
अच्छा, बचाता होना नहीं है, चाय मट्ठा पानी में सब खत्म हो जाता है।
जी हाँ, अब कुछ बेचेबो करता है।
अरे कुछ बेचा भी जाता है।
हाँ, जो बचता है बिक जाता है।
तो इतना गाय को देखने के लिए बहुत लोग लगता होगा।
जी हाँ।
कितना लोग होगा?
ए, गाय पे है पाँच छः गो स्टाफ है यहाँ।
पाँच छह गो स्टाफ। अच्छा, आप बोले कि कम से कम रोज सौ सौ दो सौ आदमी खाना बनता है अभी भी?
हाँ विधायक जी रहते विधा- अभी तो पचास साठ आदमी का खाना प्रत्येक दिन सौ दो सौ डेली का।
हाँ हाँ। अब विधायक जी रहते तब सौ दो सौ आदमी रोज आता था, खाना खा जाता था।
हाँ हाँ, कहीं के भी लोग आ जाए यहाँ, चाय पानी खाना सबको होता था।
अच्छा ये बताइए कि बोल रहे थे कि आप गैस पे खाना नहीं बनता, सब चूल्हा बनता है।
सब चूल्हा पर देख लीजिएगा, चूल्हा लकड़ी गोठा टोटल चीज चूल्हा पर बनता है, नेचुरल बिल्कुल।
सब चूल्हा बनता है, एकदम नेचुरल। है?
गांव देहात में नहीं बनता था, माँ पहले बनाता था उसी तरह से बिल्कुल।
हाँ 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 हाँ। अच्छा, कितना लमसम दूध देता होगा ये सब मिला के?
दूध एक क्विंटल होता है हाँ रोज, जिसमें मट्ठा, चाय, दही और जितना लोग है स्टाफ सब खाता पीता है।
एक कुंटल रोज खाता पीता है।
हाँ, और बाकी साहब
आ मैडम आजकल इधर है पटना?
हाँ मैडम पटने में आजकल है, अभी निकले हुए हैं कहीं।
अच्छा अच्छा, अभी कहीं निकले हुए हैं और चुनाव मैडम ही लड़ेंगी।
हैं हाँ मैडम ही लड़ेंगे।
चलिए, ये अनंत सिंह का तबेला है जहाँ घोड़े थे और ये यहाँ गाय वाय हैं। भाई साहब बताए कि बहुत सारा गाय पहले था, आगे चलिए, बहुत सारा गाय पहले था और अब जो गाय है वो कम हो गया है, लेकिन जितना दूध होता है सबका मट्ठा दही वगैरह बनते रहता है। ये लाडले को फिर से दिखा दीजिए, कई बार इसका हम लोग न्यूज़ कवरेज किए हैं। ये लाडला घोड़ा जो है कई बार इसका हम लोग न्यूज़ कवरेज किए हैं और ये लाडला जो घोड़ा है इसके लिए बहुत सारी कहानियां जो हैं प्रचलित हैं और कहा जाता है कि कोई भी रेस नहीं हारता ये है। और लाडला घोड़ा को अनंत सिंह अपने आते थे तो खिलाते थे और अनंत सिंह को घोड़े हाथी का शौक है। ये जो है इसको कहा जा रहा है कि बुतरू है, बुतरू मतलब कि छोटा है फिलहाल, और इसीलिए अभी इसका ज़्यादा मतलब कुछ नाम वाम नहीं रखा गया या रेस वेस में नहीं गया, लेकिन लाडला कई बार जीत चुका है। बाकी अनंत सिंह का आवास है और AnantSingh के आवास पर आना इसलिए जरूरी हो गया था ताकि आपको मालूम चल सके कि देखिए जो AnantSingh chhotesarkar कहे जाते हैं उनको कैसे दो केस में 10-10 साल की सजा सुना दी गई है। लगातार ये आरोप लगा रहे हैं अनंत सिंह के समर्थक कि उनको फंसाया गया है, नीतीश कुमार ने जानबूझकर ये साजिश रची थी और जानबूझकर नीतीश कुमार की सरकार चाहती है कि अनंत सिंह जेल से बाहर ना निकले। और उसके बाद कई किंवदंतियां हैं, कई कहानियां हैं जो कही जा रही हैं। अनंत सिंह ने एक बार चांदी के सिक्के से तौल दिया था नीतीश कुमार को। अनंत सिंह के चलते मुंगेर बाढ़ में नीतीश कुमार का दबदबा बढ़ा और जब अनंत सिंह आए थे, जब नीतीश कुमार आए थे राजनीति में, तो अनंत सिंह ने उनको वहां भरपूर मदद की थी। और यही अनंत सिंह जिसको आज सारे जदयू और भाजपा वाले सिपाही अ, अ, कहते हैं कि ये बहुत बड़े माफिया हैं, अपराधी हैं, वही अनंत सिंह दो बार जदयू के टिकट से विधायक बने, एक बार आरजेडी से बने और दो बार अनंत सिंह निर्दलीय भी चुनाव जीत चुके हैं। पांच बार के विधायक अनंत सिंह को जब दो केस में 10-10 साल की सजा हो जाती है तब ये सवाल उठना बेहद लाजमी हो जाता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ था। बाकी हमने आपको घोड़े को दिखाया, ये अनंत सिंह का आवास दिखा दीजिए विशाल। अनंत सिंह का ये आवास है, पटना वाला आवास, एक माल रोड पटना वाला आवास। और यहीं पर देखिए एकदम शांति सी पसरी हुई है, कोई देखने सुनने वाला नहीं है। जिस अनंत सिंह के यहाँ बहुत हरियाली होती थी, लोग बोलते रहते थे, लोग खाते रहते थे आकर, 200 आदमी का खाना इन्होंने बताया कि बनता था। आज वही अनंत सिंह जेल में है। हालांकि उनका कहना है कि वो हाई कोर्ट जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और उनको न्याय मिलेगी। बाकी आपके अनंत सिंह से ज़्यादा जुड़ी हुई कैसी है कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। बहरहाल मेरा नाम प्रशांत राय है, कैमरे के पीछे विशाल खड़े थे। बहुत बहुत धन्यवाद।